सो, अगर आप लोग कंप्यूटर फॉर्मेट करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए सफिशिएंट होगा। इस वीडियो के बाद आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। इस वीडियो में मैं इन डिटेल बताने वाला हूं स्टार्टिंग से लेकर आपका एंडिंग तक कि आप अपने Laptop या कंप्यूटर को किस तरह से फॉर्मेट या रीबूट कर सकते हो। सो, उसके लिए आपको कुछ चीजों की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि Windows 10 का आपको ISO file, सेकंड आपका एक पेन ड्राइव जो कि एट लीस्ट एट जीबी का होना चाहिए, plus internet obviously and more than one GB definitely आपको चार जीबी का ISO file डाउनलोड करना है। सो स्टेप वन है आपका ISO file को डाउनलोड करना। सो ISO file को आप डाउनलोड भी कर सकते हो या अगर आपके किसी फ्रेंड के पास है तो आप उसे मांग भी सकते हो। सो ISO file को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे टाइप करना है Windows 10 Microsoft डाउनलोड, मतलब कुछ भी आप लिखो Windows 10 डाउनलोड माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट से। सो, उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट का वेबसाइट आ जाएगा सबसे पहले नंबर पर। उसके बाद जब आप वेबसाइट खोलोगे तो इसमें आपको यहाँ पर क्रिएट Windows 10 इंस्टॉलेशन मीडिया का ऑप्शन मिलेगा। फिर आपको इस डाउनलोड टूल नाउ को क्लिक करना है। आपका 20 एमबी का फाइल है, ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपने इसे जहां भी डाउनलोड किया है वहां पर आपको जाना है एंड आपको इसे बस ओपन कर लेना है। इसके बाद बस आप इसे एक्सेप्ट कर लो। इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, upgrade this PC now, but आपको सेकंड ऑप्शन को क्लिक करना है जिसमें आपका ISO file लिखा है फॉर अनदर कंप्यूटर। सो इसको क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर रिकमेंडेड सेटिंग, फिर नेक्स्ट, देन आपका यहाँ पर ISO file. अगर आप पहले वाले को सेलेक्ट करोगे तो बेसिकली आपके पेनड्राइव में डायरेक्टली बूट होगा, पर मैं इसे प्रेफर नहीं करता हूं, मैं अलग से Rufus के मदद से बूट करना ज़्यादा प्रेफर करता हूं। सो, आप ISO file को डायरेक्टली डाउनलोड कर लो। सो ISO file को क्लिक करने के बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो फिर आप स्पेस पूछेगा कि आप कहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हो। उसके बाद आप बस वहां पर सेव कर दो एंड आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। सो बेसिकली ये जो है थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ये करीब आपका चार साढ़े चार जीबी का फाइल रहता है। सो डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लेगा। सो इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आता है आपका सेकंड प्रोसेस। तो सेकंड प्रोसेस में आपको एक पेन ड्राइव की जरूरत पड़ेगी जो कि होगा एट लीस्ट एट जीबी का, एंड सेकंड जो आपको जरूरत पड़ेगी वो है एक सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है Rufus. सो Rufus को डाउनलोड करने के लिए आप उसके ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हो। सो यहां से आपको बस इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। सो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे में ऑप्शन मिल जाएगा Rufus 3.1 अभी प्रेजेंटली चल रहा है। सो आप इसे बस यहाँ से क्लिक करोगे तो ये सॉफ्टवेयर आपका डाउनलोड होने लगेगा। सो ये रहा मेरा Rufus का सॉफ्टवेयर जो कि मैंने अभी अभी डाउनलोड किया है, और ये रहा मेरा विंडोज का ISO file जो कि मैंने डाउनलोड किया है जो कि है फोर जीबी का। तो बेसिकली अब आपको अपने पेनड्राइव को प्लग इन करना है अपने Laptop या कंप्यूटर में। सो प्लग इन करने के बाद आपको इस Rufus software को ओपन कर लेना है। सो ओपन करने के बाद आपको यहां पर डिवाइस दिखा रहा होगा जो कि आपका पेनड्राइव है। सेकंड आपको यहां पर बूट सिलेक्शन में आपको डिस्क या ISO इमेज दिख रहा है, बट यहां पर एक आपको बगल में सेलेक्ट का ऑप्शन है। तो यहां से आपको अपने ISO file को सेलेक्ट कर लेना है जो कि अभी अभी आपने डाउनलोड किया था। सेलेक्ट करने के बाद आपको ओपन करना है, फिर ये आपका इसमें आ गया। partition स्कीम में आपको यहां पर MBR फॉर्मेट में करना है। सो, जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर बायोस और यूईएफआई मोड आ गया। उसके बाद आपको स्टार्ट क्लिक करना है। एंड यस, इसके बाद एक आपको वार्निंग मैसेज मिलेगा एंड वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने पेन ड्राइव को प्लीज खाली रखना, क्योंकि जैसे ही ये ISO फाइल आपके पेन ड्राइव में जाएगा, बूटेबल ड्राइव बनेगा, आपके पेन ड्राइव में जितने भी डेटा है वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा। सो पेन ड्राइव से सारे डेटा को सबसे पहले निकाल लेना, that is very important. So निकालने के बाद आप डायरेक्टली ये मेथड कर सकते हो। उसके बाद आपको बस ओके क्लिक करना है। सो, इसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा, बेसिकली 10 मिनट के आसपास आपका टाइम लग सकता है इसमें। एंड इसके बाद फिर आते हैं थर्ड प्रोसेस पर। सो, अब इसे बस बूट करना है। सो, बूट करने के लिए आप इसे रीस्टार्ट कर लें एंड बूट बटन जो है हर Laptop का अपना अपना होता है, वो डिपेंड करता है कंपनी पर। जैसे कि एचपी का जो बूट बटन है वो F9 है, तो बेसिकली मुझे इस पेन ड्राइव को अब प्लग इन कर लेना है। एंड जब ये रीस्टार्ट होने लगे, जब वापस से शुरू होने लगे, उस समय पर मुझे F9 प्रेस करना है, या बहुत बार वो अपने आप भी बूट मेन्यू में चला जाता है। सो, ये अब रीस्टार्ट हो रहा है। सो, मुझे अब F9 को प्रेस करना है। तो अब पूछ रहा है कि आपको किस ऑप्शन से बूट करना है। सो बेसिकली मुझे यहाँ पर अपने पेन ड्राइव से बूट करना है, जो कि है मेरा सैंडिस्क का। सो, यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया है। सो इंटर करने के बाद ये अपने आप ही बूट होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड ये मेरा बूट स्टार्ट हो चुका है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस स्टार्टिंग में आप ऐसे ही छोड़ दो, बाद में आप इसे चेंज कर सकते हो। बट उसके बाद नेक्स्ट क्लिक करो, देन इंस्टॉल नाउ. फिर ये चेकबॉक्स को क्लिक करना है, I accept the licence terms, पढ़ना है तो पढ़ो, वैसे कोई पढ़ता तो है नहीं। फिर उसके बाद टिक करके नेक्स्ट, उसके बाद फिर कस्टम, एंड यहाँ पर ये रहा आपका इंपॉर्टेंट। सो आपके हार्ड डिस्क में जितना भी पार्टीशन है वो सारा का सारा इसमें आपको शो करेगा, जिसमें से कुछ Recovery रहेगा, कुछ प्राइमरी रहेगा एंड बहुत सारा रहता है एमएसआर रिजर्व एंड बहुत सारी चीज़ें। सो मेनली जो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो सी ड्राइव को छोड़ के जो बाकी ड्राइव्स हैं वो आपका डिलीट नहीं हो। जैसे मेरे केस में ये फोर्थ पार्टीशन जो है एंड फिफ्थ पार्टीशन जो है, ये दोनों मेरा डी और ई ड्राइव है, तो मुझे इसे डिलीट नहीं करना है। बाकी सबको आप सेलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हो। जैसे कि ये अनएलोकेटेड स्पेस है, उसी तरह से ये मेरा सी ड्राइव है जिसे भी मैं डिलीट कर सकता हूँ, इसे भी मैं डिलीट कर सकता हूँ। एंड उसके बाद मुझे एक फ्रेश इंस्टॉलेशन करना है। मुझे अपना इंस्टॉलेशन मेरे SSD में करना है, जो कि मेरा ये है ड्राइव वन अनएलोकेटेड स्पेस, तो मुझे इसमें करना है। सो डायरेक्टली मुझे नेक्स्ट क्लिक करना है, बट मैं चाहता हूं कि मेरा जो हार्ड ड्राइव का जो मेरा स्पेस है वो सारा डिलीट हो जाए। सो आप यहां पर इसे मैनुअली डिलीट कर सकते हो। सो डिलीट करने के लिए बस ओके। फिर ये मेरा सी ड्राइव है जो कि मेरे अभी का कंप्यूटर का सी ड्राइव है, तो ये भी टू फिफ्टी सिक्स जी बी का है, मुझे इसे भी डिलीट करना है। सो मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ। फिर ये मेरा Recovery ड्राइव है जिसे भी मैं डिलीट कर सकता हूँ, इसका मुझे नीड नहीं है। तो आपको इसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप इसे बस नेक्स्ट क्लिक कर दो। सो दैट्स इट. सो अब आपका विंडोज़ अपने आप ही इंस्टॉल होने लगेगा, बस आपको आधा घंटा बस इंतजार करना है। सो जब तक ये इंस्टॉल ना हो बस वेट करो, वेट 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 बस।
सो, यहाँ पर आप लोग को अपना माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट डालना है अपने विंडोज़ को वेरीफाई करने के लिए। सो, अगर आपके पास ओरिजिनल विंडोज़ है तो वो किसी ना किसी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लिंक होगा तो आप उसे यहाँ पर डाल सकते हो। तो ये रहा अपना विंडोज़। सो मेनली रीबूट करने के लिए इतना ही प्रोसेस था, बट अगर आपको अपना Laptop नॉर्मल यूज़ करना है तो अभी ख़त्म नहीं हुआ है। सो, इसके बाद भी आपको कुछ प्रोसेस करना पड़ेगा, जैसे कि जब आप अपना Laptop खोलोगे तो सबसे पहले आप देखोगे कि स्क्रीन कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली उसका रीज़न ये होता है कि आपके Laptop में अभी ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है। एंड ड्राइवर बेसिकली वो चीज़ होता है कि आपके Laptop में जो हार्डवेयर है उसको चलाने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर होता है जिसे हम लोग ड्राइवर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका जो स्पीकर है उसका अलग ड्राइवर होता है, माउस पैड जो है उसका अलग ड्राइवर होता है। तो बहुत सारे ड्राइवर होते हैं, वाईफाई का अलग ड्राइवर होता है। तो मोस्ट ऑफ द ड्राइवर आपका Windows 10 के साथ प्री इंस्टॉल्ड आ जाता है, बट कुछ ड्राइवर ऐसा है जो कि आपको बाद में इंस्टॉल करना पड़ता है एंड वो इंस्टॉल करना बहुत ही ईजी प्रोसेस है। मैं सिर्फ एक प्रोसेस बताऊंगा एंड उससे आप सारा ड्राइवर को इंस्टॉल कर सकते हो। सो इन दोनों के बाद अब आते हैं ड्राइवर पर। तो ड्राइवर को इंस्टॉल करने के लिए आप लोग को नीचे सर्च में टाइप करना है डिवाइस मैनेजर। तो डिवाइस मैनेजर ये खुल गया। सो, इसके बाद आप लोग देखोगे कि इसमें किसी किसी ऑप्शन में ट्रबल सूट का साइन दिखा रहा है, और अगर नहीं भी दिखा रहा है तो जैसे कि मेरा काफ़ी सारा ड्राइवर अपने आप इंस्टॉल हो गया, जैसे ही मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया वो अपने आप ही इंस्टॉल होने लगा। अगर ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, किसी भी ड्राइवर को, ये चाहे ऑडियो का ड्राइवर हो या आपका वीडियो का ड्राइवर हो, जैसे कि डिस्प्ले अडेप्टर में आपका ग्राफिक्स का ड्राइवर जो है डिस्प्ले अडेप्टर में मिलता है। सो अगर आप इसको राइट क्लिक करोगे देन आपको यहाँ पर अपडेट ड्राइवर का ऑप्शन मिलेगा। सो अपडेट ड्राइवर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर ऑटोमेटिक सर्च पे लगा दो एंड ये अपने आप ही चेक कर लेगा कि आपका ड्राइवर अपडेट है या नहीं, इंस्टॉल्ड है या नहीं। एंड अगर इंस्टॉल है तो ये मैसेज आ जाएगा the best driver for your device are already installed. और अगर आपका ड्राइवर इंस्टॉल्ड नहीं होगा तो जब आप इसे राइट क्लिक करके अपडेट करोगे सो उस समय आपका फिर वो डाउनलोड होने लगेगा, जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हो। सो बेसिकली हर एक ऑप्शन को खोलकर एक बार चेक कर लो कि ड्राइवर इंस्टॉल है या नहीं। एंड I know यही प्रोसेस है जो कि थोड़ा बोरिंग प्रोसेस है एंड इसके इसे करने के लिए बार बार गुस्सा आता है, तो दैट्स वाई, बट करना पड़ेगा बिकॉज इसके बिना आपके Laptop का बहुत सारा फीचर्स काम नहीं करेगा। सो ड्राइवर इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है। एंड सेकंड चीज़ ये है कि आप जब अपना Laptop अभी ऑन किए हो तो अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से पहले ही Laptop को वेरीफाई कर दिया है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर आपने उस समय अपने अकाउंट को स्किप कर दिया था या अगर आपको ऑप्शन नहीं मिला था मे बी, तो उस केस में माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट का लिंक एक बार चेक कर लो। तो लिंक चेक करने के लिए स्टार्ट में जाना है, उसके बाद सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर अकाउंट्स का एक ऑप्शन है, तो अकाउंट्स में जाना है। अकाउंट्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यहाँ पर अगर आपका अकाउंट रजिस्टर्ड है तो फिर यहाँ पर आपका शो करेगा एंड अगर नहीं रजिस्टर्ड है तो फिर रजिस्टर करने का ऑप्शन आएगा। इसके बाद आते हैं अपडेट पर। सो गाइज, अगर आपने अभी अभी इंस्टॉल किया है तो बहुत बार विंडोज़ में नया अपडेट्स आया रहता है, तो आपको उस अपडेट को एक बार चेक कर लेना है। एंड अगर आपने एकदम लेटेस्ट ISO फाइल को डाउनलोड किया है तो मे बी आपको फिर अपडेट ना मिले, बट नॉर्मल केसेस में अपडेट्स आपको मिल जाएंगे। तो अपडेट को चेक करने के लिए सबसे पहले आप अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ स्टार्ट में जाना है, देन आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद अपडेट एंड सिक्योरिटी का जो ऑप्शन है उसमें जाना है एंड इसके बाद फिर आपको चेक फॉर अपडेट करना है। सो, ये कुछ मिनट लेगा, उसके बाद फिर आपका ये लंबा सा लिस्ट खुल जाएगा अगर आपने अभी अभी अपना नया इंस्टॉल किया है तो। सो, ये कुछ टाइम लेगा अपडेट होने में, तो बेसिकली इसे अपडेट होने के लिए छोड़ दो एंड ये काफ़ी टाइम भी ले सकता है। वो डिपेंड करता है कि आपके पास जो ISO फाइल हो कितना पुराना है। मेरा एकदम लेटेस्ट नहीं था, मैंने करीब तीन चार महीने पहले डाउनलोड किया था, सो दैट्स वाई इतना अपडेट आया हुआ है। सो गाइज, एक और चीज़ है जो कि मैंने अपने पिछले वीडियो में कवर अप किया था। अगर आपने अभी नया Laptop लिया है, अगर आपके पास Laptop है तो कुछ ऐसी मिस्टेक्स हैं जो कि लोग बार बार करते हैं। सो, उसमें से एक ये भी है स्टार्टअप। तो कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि अगर आपका Laptop ऑन होगा तो वो अपने आप ही ऑन हो जाता है। फॉर एग्जांपल स्काइप हो गया या आपका स्पॉटिफाई हो गया, तो इस तरह का कुछ सॉफ्टवेयर है। सो, उसको हम लोग को डिसेबल कर देना चाहिए, अदरवाइज वो ऑन होने के बाद थोड़ा टाइम लेगा ओपन होने में। सो, वो मैंने अपने पिछले वीडियो में कवर अप किया था, तो आप चाहो तो उस वीडियो को यहाँ पर आई टैब पे क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। सो, अगर आप अभी सारा का सारा अपना इंस्टॉल कर लिए हो, सारा अपडेट्स कर लिए हो एंड सब कुछ कर लिए हो, तो बेसिकली इस टाइम पर आपके Laptop में काफ़ी सारा जंक फाइल भर सकता है। सो, बहुत सारा फाइल्स होता है जो कि अनवांटेड होता है, अगर अपडेट करने के बाद जो पिछला फाइल्स होता है एंड एक्सेट्रा। सो उन सब फाइल्स को डिलीट कर दिया जाए तो ज़्यादा बेटर है, बिकॉज वो बिना मतलब का स्पेस भी खाते रहता है एंड परफॉर्मेंस भी स्लो करता है। सो दैट्स वाई उसके लिए आपको डिस्क क्लीनअप यूज करना है। सो डिस्क क्लीनअप के लिए नीचे आपको सर्च में टाइप करना है डिस्क क्लीनअप। सो ये ओपन होने के बाद आपको ये छोटा सा स्क्रीन दिखाई देगा जिसमें कि आपका सी ड्राइव पर ऑलरेडी सेट है। तो आपको इसे सी पर ही रहने देना है क्योंकि सारा का सारा सॉफ्टवेयर एंड जो भी जंक फाइल होता है वो सारा का सारा सी में ही जाता है मोस्टली। तो आपको सी पर रहने देना है, उसके बाद फिर ओके क्लिक करना है। सो ओके क्लिक करने के बाद आपको इतना सारा यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कि आप इसमें से क्या-क्या डिलीट करना चाहते हैं। तो अगर इसमें टेम्प्रोरी फाइल्स ये सब कुछ-कुछ जो चीज़ें हैं आप इसे फुल्ली डिलीट कर सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट येस, आप जरूर एक चीज़ को ध्यान रखो and downloads and recycle bin को एक बार चेक कर लेना। अगर आप चाहते हो कि आपका डाउनलोड्स का फोल्डर में जितना चीज़ है वो भी डिलीट हो जाए, देन टिक करना, अदरवाइज मत करना। एंड अगर आप चाहते हो कि रिसाइकिल बिन में जो आपका है, जो आपने कभी डिलीट किया होगा टेम्प्रोरी डिलीट, सो वो अगर डिलीट ना हो तो इसे भी अनटिक रहने देना। सो इसके बाद मैं डाउनलोड्स एंड रिसाइकिल बिन को डिलीट नहीं करूंगा। सो इसके बाद जितनी भी चीज़ें हैं उसे एक बार सेलेक्ट करके ओके क्लिक कर दो एंड डिलीट फाइल्स कर दो।
सो, ये कुछ टाइम लेगा डिलीट होने में। एंड आफ्टर दैट आपको डिस्क क्लीनअप में ही एक और भी चीज़ करना है, आपको डिस्क क्लीनअप फिर से खोलना है और इस बार भी आपको सी में ही जाना है, बट इस बार आपको ऊपर के फाइल्स को डिलीट नहीं करना है। आप यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन देखोगे क्लीन अप सिस्टम फाइल्स, तो आपका जो भी सिस्टम फाइल्स रहेगा वो सारा इससे डिलीट हो जाएगा। जो भी जंक फाइल है, जो सिस्टम फाइल है, बेसिकली जो विंडोज़ का अपना फाइल है, वो जो भी जंक रहेगा वो डिलीट होगा। इससे कोई भी इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट नहीं होने वाला है, सो उस चीज़ का टेंशन नहीं लेना, ये सिर्फ जंक डिलीट करने के लिए। सो इसमें भी सी सेलेक्ट करके ओके प्रेस करना है। सो उसके बाद ये भी कुछ टाइम लेगा एंड इसके बाद जो भी आपका कंप्यूटर में जंक फाइल होगा वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा। सो फाइनली हम लोग लास्ट प्रोसेस पे पहुंच चुके हैं। सो आपका Laptop पूरी तरह से सेटअप हो चुका है। सो इसके बाद बस आपको जो जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, जो भी इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर होता है या जो भी सॉफ्टवेयर आप चाहते हो बस उसे इंस्टॉल करना है। सो, कुछ इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है जो कि आपको इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है एंड अक्सर लोग उस चीज़ में गलती करते हैं एंड इंस्टॉल नहीं करते हैं। सो गाइज मैं सॉफ्टवेयर के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं इन डिटेल बता दूंगा कि Laptop में कौन कौन सी सॉफ्टवेयर नीडेड होती है एंड कौन कौन सा कंपलसरी है। सो, उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा बिकॉज वो थोड़ा लंबा जा सकता है may be. So I know ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है बट मैं पूरा इन डिटेल बना रहा था तो दैट्स वाई थोड़ा सा लंबा चला गया, बट कोई बात नहीं। So that's it guys. So I hope ये वीडियो आपके लिए किसी भी तरह से हेल्पफुल रहा होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना एंड uh, मैंने अपना Laptop भी साथ में फॉर्मेट किया है, सो दैट्स वाई मैंने बना दिया। And see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।